हेलो एफ्रीवान, माइनेम इस अदीती चौधरी, वेल्किम टू माइ चैनल, कई बार हम अपनी डेली लाइफ में गुस्से में कुछ इस तरीके के सेंटेंसिस बोलते हैं जैसे आएए देखते हैं कि ऐसे हिंदी के सेंटेंसिस को इंगलिश में बोलने के लिए कौन सा रूल फॉलो होता है इसके रूल में सबसे पहले तू हैल विद आता है, जिसका सेंस हिंदी में बार में गया से किया जाता है और last में उस चीज का या इंसान का नाम आता है जिसके लिए हम बोल रहे हैं कि ये भाड में गया या फिर ये भाड में गई और अगर लिख रहे हैं तो ध्यान रखेंगे कि complete sentence को लिखने के बाद last में exclamation mark को जरूर लगाएंगे क्योंकि ऐसे sentences में हम एक feeling या emotion को show करते हैं चलिए आप कुछ examples देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए भाड में गई तुम To hell with you To hell with you भाड में गई वो सब To hell with them all To hell with them all भाड में गई उसकी धमकी To hell with his warning To hell with his warning भाड में गया ये काम To hell with this work To hell with this work भाड में गया उसका घमंड To hell with her arrogance To hell with her arrogance भाड में गई तुम्हारे बहाने To hell with your excuses To hell with your excuses भाड में गई तुम्हारे सारे दोस्त To hell with all your friends अब एक सेंटेंस आपके लिए भाड में गए उसके पैसे इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ तब तर के लिए टेक कैर बाबाई